नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है अगर आप में किसी चीज को पाने की जिद और जजबा हो तो वो चीज आपको ज़रूर मिलती है ये बात सच कर दिखाई है उत्तरप्रदेश के मेरट की रहने वाली एक बेटी ने संजु नाम की सबेटी ने अपने घरवालों के खिलाफ जाकर अपने करियर को इंपोर्टेंस दी इसके लिए संजु ने अपना घर छोड़ा अपने सपने को पूरा करने के लिए संजु ने कभी ड्यूशन पढ़ाया तो कभी प्राइबेट नौकरी की लेकिन पढ़ाई में कोई कोता ही नहीं बढ़ती संजु ने साल 2017 में सिविल सर्वेसिस की तयारी शुरू की साथ साल बाद उसका संघर्ष रंग लाया और उसने अपनी महनत और लगन से PSC की परिक्षा पास की आखरकार उसकी महनत रंग लाई और सालों की महनत का फलू से उसकी काम्याबी से मिला दरसल संजु मेरट की रहने वाली है संजु का ऐसे परिवार से तालुक है जहां बेटियों के सिख्षा को ज्यादा तवज्जो नहीं दी जाती है इसी वजह से उसकी बड़ी बेहन की शादी इंटरपास करने के बाद ही कर दी गई थी जैसे ही उसने इंटरपास किया तो घरवालों ने संजु को भी आगे पढ़ने से मना कर दिया जिसका संजु ने विरोत किया और घर छोड़ने का फैसला किया हलाकि संजु के लिए भी घर छोड़ने का फैसला असान नहीं था PST परिक्षा में कामयाबी हासल करने के बाद संजू अब IAS की तयारी कर रही है संजू की खुआश है कि वो एक दिन कलेक्टर बन कर मेरट आए संजू का कहना है कि वो गरीब लड़कियों के लिए काम करेंगी प्राक्रिती से इसने करने वाली संजू ने कहा है कि इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता कि आप कि इतने प्रियासों के बाद सफल हुए बलकि फर्क इससे पढ़ता है कि आपको कामयाबी मिली या नहीं बतादे कि शिक्रवार को यूपी PST का रिजल्ट जारी किया गया है कि इससे कूपको रिजल्ट लाओ के वंढ़ता कि भूपी